हेलो, स्वागत है आप सभी का Free Education YouTube चैनल पर। दोस्तों मैं वैशाली लोधी और आज मैं आप सभी के लिए पिछले आठ महीने के Current Affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट 250 क्वेश्चन को लेकर आई हूँ। इस वीडियो लेक्चर में हमने जितने भी क्वेश्चन को ऐड किया है सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और अच्छे लेवल के हैं और सभी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों अगर हाल फिलहाल आपका कोई एग्ज़ाम है या फिर आप किसी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक बने रहिएगा और इससे ही आपका सारा का सारा Current Affairs जो है ये कवर हो जाएगा। चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत कर लेते हैं वीडियो लेक्चर की और बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। पहला हमारा क्वेश्चन है, फीफा महिला विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता? ये जो खिताब है जीता है स्पेन ने। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। जो स्पेन है इसने इंग्लैंड को एक ज़ीरो से हराकर फीफा महिला विश्व कप का जो खिताब है ये पहली बार जीता है। तो क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस कंपनी को तेरहवीं महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया? ऑयल इंडिया लिमिटेड के लिए ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रश्न से जुड़े सभी महत्वपूर्ण फैक्ट डिस्कस करेंगे जहां से क्वेश्चन आपके एग्जाम में क्रिएट किए जा सकते हैं। ऑयल इंडिया लिमिटेड जो है इसको महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया। इसी के साथ में भारत में महारत्न कंपनियों की संख्या जो है ये तेरह हो गई है। ऑयल इंडिया लिमिटेड से जुड़े हुए सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट को डिस्कस करेंगे। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में की गई थी। मुख्यालय जो है ये असम के दुलियाजान में है और चेयरमैन कौन है? Doctor Ranjit Ratna. Next question यहाँ पर है, वर्ल्ड तीरंदाजी चैंपियनशिप में गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी कौन बने हैं? दोस्तों ओजस देवताले जो हैं ये वर्ल्ड तीरंदाजी चैंपियनशिप में गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का नवीनतम यानी कि तिरपनवा टाइगर रिजर्व कौन सा बना है? Raanipur tiger reserve. A option यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। जो रानीपुर टाइगर रिजर्व है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये उत्तर प्रदेश के चित्रकूट में स्थित है। कहाँ पर है? चित्रकूट में स्थित है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नागालैंड की पहली महिला मंत्री कौन बनी है? Salhoutuonuo Kruse. D option right answer हो जाएगा। दोस्तों हम यहाँ पर फास्ट एंड क्विक रिवीजन कर रहे हैं ताकि आपके ये जो क्वेश्चन है जल्दी से जल्दी कवर हो सके। इन क्वेश्चन को हम डिटेल में पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने इनको नहीं देखा है तो आप हमारी Current Affairs की जो वीडियो है उनको प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 दिया गया? तो ये दिया गया है जॉर्जी गोस्पोडिनोव के लिए। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये कौन है? तो ये बुल्गारिया देश के लेखक हैं और इनको इनके उपन्यास टाइम शेल्टर के लिए यह सम्मान प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने अहमदनगर का नया नाम क्या रखने का ऐलान किया? तो अहमदनगर जो है इसका नया नाम होगा अहिल्यानगर। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रयान थ्री के लैंडर की सॉफ्ट लैंडिंग चांद के किस हिस्से में हुई है? क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद ही महत्वपूर्ण है। चंद्रयान थ्री जो है इसके लैंडर की सॉफ्ट लैंडिंग ये चांद के दक्षिणी ध्रुव पर हुई है। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। और चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला अपना देश भारत जो है ये दुनिया का पहला देश बन गया है। क्वेश्चन मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इससे जुड़े हुए सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर कवर करेंगे। चंद्रयान थ्री जो है इसको कब लॉन्च किया गया था? तो 14 जुलाई 2023 को। कहाँ से लॉन्च किया गया? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा, जो कि आंध्र प्रदेश के तिरुपति जिले में स्थित है। कहाँ पर है? तिरुपति जिले में स्थित है। इसकी लैंडिंग डेट क्या रही है? तो 23 अगस्त 2023 को अपना देश भारत जो है इसके चंद्रयान थ्री ने चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग कर ली। किस रॉकेट से इसको भेजा गया था? तो लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री इसके उसको भेजा गया था। इसके लैंडर का नाम क्या है? तो विक्रम है। और रोवर का नाम क्या है? तो प्रज्ञान है। भारत जो है ये चांद के साउथ पोल पर यानी कि दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक लैंड करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। साथ में ही चांद पर लैंड करने वाले हम कौन से देश बन गए हैं? तो चौथे देश बन गए हैं। लैंडर और रोवर जो है ये चांद के साउथ पोल पर उतरकर चौदह दिन तक वहां पर वैज्ञानिक अन्वेषण करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले हम आपको बता देते हैं, इसी प्रकार से अगर आप Topic wise current affairs को पढ़ना चाहते हैं या फिर पूरे साल के डिटेल current affairs को पढ़ना चाहते हैं, विथ डिटेल में पूरे एमसीक्यूज़ को पढ़ना चाहते हैं, तो आप सभी के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। आपकी डिमांड पर हमने हमारी अर्धवार्षिकी current affairs की जो eBook है इसको लॉन्च कर दिया है। वार्षिकी current affairs की eBook भी लॉन्च हो चुकी है और साथ में ही साइंस की eBook को भी लॉन्च कर दिया गया है। ये तीनों बुक जो हैं ये नए परीक्षा पैटर्न पर आधारित हैं, इनको आप अभी बाय कर सकते हैं। इनकी जो लिंक है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। साथ में ही मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और इसी प्रकार के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के वीडियो चाहते हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। और अगर मेरा पढ़ाना आपको पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर का रेमन मैग्सेसे अवार्ड किसे दिया गया वर्ष 2023 में? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि वर्ष उन्नीस सौ उनसठ का रेमन मैग्सेसे पुरस्कार है और 2023 में ये दिया गया है दलाई लामा के लिए। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्या हुआ था, इस पुरस्कार को देने की घोषणा कर दी गई थी दलाई लामा के लिए, लेकिन नहीं दिया जा सका। और अभी हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में दलाई लामा जो हैं उनको ये अवार्ड प्रदान किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे।
हाल ही में ऑस्ट्रेलिया ने भारत के किस राज्य में दो विश्वविद्यालय बोलोगोंग और डिकिन खोलने के लिए भारत के साथ में समझौता किया? ये जो विश्वविद्यालय हैं दोनों गुजरात में खोले जाएंगे। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। दोनों विश्वविद्यालय गुजरात की गिफ्ट सिटी जो है वहां पर खोले जाएंगे। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। ग्रैंड स्लैम विंबलडन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? कार्लोस अल्कारेज ने। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ये किस देश के खिलाड़ी हैं? तो याद रखिएगा ये स्पेनिश देश के खिलाड़ी हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम कवर करेंगे। पुरुष एकल का खिताब जीता है स्पेनिश के कार्लोस अल्कारेज ने। और दोस्तों महिला एकल का जो खिताब है ये चेक गणराज्य की मार्केटा बंड्रोसोवा ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बीएसएफ के नए महानिदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? ये बन गए हैं दोस्तों Nitin Agarwal. B option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, सैन्य गठबंधन नाटो का इकतीसवां सदस्य देश कौन सा बना है? आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर मैंने सिर्फ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को ही सिलेक्ट किया है। क्वेश्चन के आंसर आप अगर पहले से जानते हैं तो वीडियो को पॉज करके अपने आंसर लगाएं और कमेंट सेक्शन में ला-, लास्ट में अपने स्कोर शेयर करें कि मुझे पहले से इतने क्वेश्चन के जो आंसर हैं ये सही सही पता थे। इससे आप अपनी तैयारी को भी देख सकेंगे किस लेवल की आपकी तैयारी है। चलिए, सैन्य गठबंधन नाटो जो है इसका इकतीसवां सदस्य देश बन गया है फिनलैंड। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। फिर नाटो के बारे में डिस्कस करेंगे। The North Atlantic Treaty Organization इसका फुल फॉर्म होता है। इसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को हुई थी और मुख्यालय जो है ये बेल्जियम के ब्रुसेल्स में है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विश्व आर्थिक मंच के ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर है? भारत जो है इसमें सड़सठवें स्थान पर है। डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। पहले स्थान पर कौन सा देश है? तो पहले स्थान पर स्वीडन देश है। कौन सा? स्वीडन देश जो है ये इसमें पहले स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के संबल हॉर्न क्राफ्ट को जीआई टैग दिया गया है? संबल हॉर्न क्राफ्ट जो है ये उत्तर प्रदेश का है। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में किसे बत्तीसवें व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी के लिए ये दिया गया है। सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इनका उपन्यास है पागल खाना, इसके लिए इनको ये सम्मान प्रदान किया गया। बात करें अगर इकतीसवां व्यास सम्मान किसे दिया गया था तो ये डॉक्टर असगर वजाहत के लिए दिया गया था पिछले साल। नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। बत्तीसवां सरस्वती सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया? 2022 का सम्मान है लेकिन 2023 में दिया गया है। इसे सम्मानित किया गया है शिवशंकरी के लिए, इनके उपन्यास सूर्यवंशम के लिए। C option is the correct answer.
Next question, women's premier league 2023 यानी कि डब्ल्यूपीएल की पहली चैंपियन टीम कौन बन गई है? जिस प्रकार से आप जानते हैं आईपीएल का आयोजन जो है ये पुरुषों के लिए किया जाता है, इसी तर्ज पर वुमेन्स के लिए, महिलाओं के लिए वुमन प्रीमियर लीग का आयोजन किया जाने लगा। ये पहला संस्करण था और इसका जो आयोजन है ये कहाँ पर किया गया था? मुंबई में किया गया था। पहली टीम जो है विजेता ये रही है Mumbai Indians. D option right answer हो जाएगा। इससे जुड़े हुए इंपॉर्टेंट फैक्ट को कवर करेंगे तो मुंबई इंडियंस ने दिल्ली कैपिटल को सात विकेट से हराकर डब्ल्यूपीएल 2023 का खिताब अपने नाम कर लिया। मैंने अभी बताया पहला संस्करण है, आयोजन मुंबई में किया गया। टीमें कितनी शामिल हुई थी? तो पांच टीमें इसमें शामिल हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में लॉन्च पुस्तक आज़ाद किसकी आत्मकथा है? आज़ाद जो है दोस्तों ये गुलाम नबी आज़ाद की आत्मकथा है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान के किस जिले में मई 2023 में लिथियम के भंडार खोजे गए हैं? तो लिथियम के जो भंडार हैं ये नागौर जिले में खोजे गए हैं। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किस देश की टीम ने जीता है? ये जो खिताब है दोस्तों अपने देश भारत ने जीता है। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट फैक्ट को कवर करेंगे। इसका जो आयोजन है ये कोरिया गणराज्य के बुसान शहर में किया गया। विजेता टीम रही है भारत और भारत ने ईरान को हराकर ये खिताब जीता है। भारतीय कबड्डी टीम के कप्तान कौन है? तो पवन शरावत इसके कप्तान हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पहली भारतीय कौन है जिन्हें सूरीनाम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान the grand order of the chain yellow star दिया गया? ये जो सम्मान है ये अपने देश की राष्ट्रपति को दिया गया है, द्रौपदी मुर्मू के लिए। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इंपॉर्टेंट फैक्ट को डिस्कस करेंगे। सूरीनाम दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में स्थित एक देश है। इसकी राजधानी है पारामारिबो। प्रेसिडेंट है चंद्रिका प्रसाद संतोखी और मुद्रा है सूरीनामी डॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईआईटी मद्रास ने किस अफ्रीकी देश में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित करेगा जिसमें अक्टूबर 2023 में कक्षाएं भी शुरू करने की योजना तैयार की गई है? तो दोस्तों इसको शुरू किया जाएगा तंजानिया में। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहाँ पर पहले भारतीय वायुसेना हेरिटेज सेंटर का उद्घाटन किया है? तो इसका उद्घाटन किया गया है चंडीगढ़ में। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इसका जो उद्घाटन है कब किया गया? तो याद रखिएगा 8 मई 2023 को इसका उद्घाटन रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा किया गया है और ये भारतीय वायुसेना का पहला हेरिटेज सेंटर है। प्रधानमंत्री मोदी को जून 2023 में मिस्र के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया। इस अवार्ड का नाम बताइए। दोस्तों इस अवार्ड का नाम है ऑर्डर ऑफ नाइल। ये मिस्र का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है और ये अपने देश के प्रधानमंत्री को दिया गया है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मई 2023 में अमेरिका की टाइम मैगजीन ने किस भारतीय अभिनेत्री को कवर पेज पर दर्शाया?
दीपिका पादुकोण जो हैं इनको टाइम मैगजीन के द्वारा मई 2023 में कवर पेज पर दर्शाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाराष्ट्र के नए उप मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली? अजित पवार ने। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट फैक्ट को कवर करेंगे। महाराष्ट्र, इसकी राजधानी है मुंबई, मुख्यमंत्री हैं एकनाथ शिंदे, उप मुख्यमंत्री दो बन गए हैं। देवेंद्र फडणवीस जो है ये पहले से मुख्यमंत्री थे, अजित पवार को अभी हाल ही में बनाया गया है। गवर्नर कौन है? तो रमेश वैश्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? तो इस सूचकांक में भारत का 126वां स्थान है। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। पहले नंबर पर कौन सा देश है? तो याद रखिएगा जो आइसलैंड है ये प्रथम स्थान पर है, अपना देश 126वें नंबर पर है। हाल ही में कहाँ से भारतीय रेलवे ने देखो अपना देश और एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना के तहत पुरी से गंगा सागर दिव्य काशी यात्रा को शुरू किया? तो देखो अपना देश और एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना जो है इसके तहत पुरी से गंगा सागर के लिए दिव्य जो काशी यात्रा है इसको शुरू किया गया है। कहाँ से शुरू किया गया है? तो इसको महाराष्ट्र के पुणे से शुरू किया गया है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरे विश्व युद्ध में लड़ने वाले किस पूर्व भारतीय सैनिक को ब्रिटिश पीएम ने पॉइंट ऑफ लाइट अवार्ड दिया है? तो ये जो अवार्ड है ये दिया गया है दोस्तों राजेंद्र सिंह घट्टे के लिए। यहाँ पर डी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दुनिया के पहले रोबोटिक चेक इन सहायक का अनावरण कहाँ पर किया गया? तो इसका जो अनावरण है ये दुबई में किया गया है। ये ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। विश्व बैंक के द्वारा जारी लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत किस स्थान पर है? तो भारत जो है इसमें अड़तीसवें स्थान पर है। सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। सबसे पहले नंबर पर कौन है? तो याद रखिएगा सिंगापुर जो है ये इसमें पहले नंबर पर है। दूसरे नंबर पर फिनलैंड है और तीसरे नंबर पर बात करें तो डेनमार्क जो है ये इस सूचकांक में तीसरे नंबर पर है। अपना देश भारत अड़तीसवें नंबर पर है। Next question, Coal India Limited के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर हो जाएगा PM Prasad, C option. Next question को डिस्कस करेंगे। किस संस्था ने स्टार्ट कार्यक्रम की शुरुआत की है? इसकी जो शुरुआत है इसरो के द्वारा की गई है। ये जो कार्यक्रम है स्टार्ट कार्यक्रम, इसमें स्टार्ट का फुल फॉर्म है space science and technology awareness training programme. इसमें क्या होगा तो इस कार्यक्रम को स्नातक अंतिम वर्ष और स्नातकोत्तर छात्रों के लिए अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी में जागरूकता लाई जाएगी, इसका प्रशिक्षण दिया जाएगा जिससे कि वे इस क्षेत्र में अपना करियर बना सकें और इस विषय के बारे में सोच सकें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में भारत के सबसे लंबे स्काई वॉक ब्रिज का उद्घाटन किया गया? इसका उद्घाटन किया गया है तमिलनाडु में। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ओडीआई मैच में सबसे तेज 5000 रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? बाबर आजम। इन्होंने संतानवे मैच में 5000 रन कवर किए हैं और ये रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, नेपाल में स्थित दुनिया के दसवें सबसे ऊंचे पर्वत अन्नपूर्णा पर चढ़ने वाले पहले भारतीय पुरुष कौन बने हैं? दोस्तों ये बन गए हैं अर्जुन वाजपेयी। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। जो अन्नपूर्णा पर्वत चोटी है इसकी ऊंचाई कितनी है? तो आठ हज़ार इक्यानवे मीटर इसकी ऊंचाई है और इस पर चढ़ने वाले पहले भारतीय अर्जुन वाजपेयी बन गए हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मई 2023 में सुशासन नियमन को मंजूरी देने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? ये बना है दोस्तों Maharashtra. C option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुस्तक अजय टू योगी आदित्यनाथ के लेखक कौन है? Shantanu Gupta. B option right answer हो जाएगा। ये जो पुस्तक है ये उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की जीवन यात्रा पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सीबीएसई की नई शिक्षा नीति 2020 के हिस्से के रूप में किस कक्षा के सिलेबस में कोडिंग और एआई को शामिल करने का निर्णय लिया गया? ये जो निर्णय है ये कक्षा छठवीं से आठवीं के लिए लिया गया है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने गज उत्सव का उद्घाटन अप्रैल 2023 में किस राज्य में किया? गज उत्सव इसका उद्घाटन किया गया है असम राज्य में। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। जो असम का काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है यहाँ पर इसका उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मुख्यमंत्री को तेरहवें डॉक्टर भारत रत्न आम्बेडकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ये दिया गया है योगी आदित्यनाथ को। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने नमो शेतकरी महासम्मान निधि योजना को शुरू किया? ये जो सम्मान निधि योजना है इसको महाराष्ट्र सरकार के द्वारा शुरू किया गया। इस योजना के अंतर्गत महाराष्ट्र के जितने भी किसान हैं उनको छः हजार रुपये की जो राशि है ये प्रति वर्ष आर्थिक सहायता के रूप में उपलब्ध कराई जाएगी। नागालैंड की पहली महिला विधायक कौन चुनी गई है? हेकानी जाखालू। याद रखिएगा दोस्तों, नागालैंड जो है ये राज्य कब बना था? तो वर्ष उन्नीस में, और जब से यहाँ तक अभी तक कोई भी महिला विधायक नहीं थी, लेकिन 2023 में जो हेकानी जाखालू हैं ये पहली महिला विधायक बन गई हैं। Static Gk का ये क्वेश्चन बन जाता है। ये किस पार्टी से बिलोंग करती हैं? तो एनडीपीपी पार्टी से ये बिलोंग करती हैं। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत ने किस टीम को हराकर पहला महिला अंडर 19 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2023 जीता है? भारत जो है इसने इंग्लैंड को हराकर ये खिताब अपने नाम कर लिया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट को डिस्कस करेंगे। भारत जो है इसने 29 जनवरी 2023 को इंग्लैंड को सात विकेट से हराकर अपना पहला महिला under 19 T twenty world cup जीता। भारत ने महिला क्रिकेट में आईसीसी की ट्रॉफी जो है ये पहली बार अपने नाम की है। आईसीसी महिला under 19 T twenty world cup जो है इसका ये पहला संस्करण था। आयोजन हुआ साउथ अफ्रीका में और कब से कब तक? तो 14 जनवरी से 29 जनवरी 2023 तक इसका आयोजन किया गया।
नेपाल ने किस वर्ष को विशेष पर्यटन वर्ष के रूप में नामित किया है? तो ये किया है दोस्तों 2025 के लिए सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। भारत में मेथनॉल से चलने वाली पहली बस को किस शहर में हरी झंडी दिखाई गई? मेथनॉल से चलने वाली पहली बस, इसको हरी झंडी दिखाई गई है बेंगलुरु में। डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। देश की पहली महिला टीम ने आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 का खिताब जीता। ये किस देश की महिला टीम ने जीता है? तो दोस्तों ये जीता है ऑस्ट्रेलिया ने। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट फैक्ट को डिस्कस करेंगे। ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेट टीम ने फाइनल में दक्षिण अफ्रीका को 19 रनों से हराकर छठी बार महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2023 का खिताब अपने नाम कर लिया। संस्करण है आठवां। आयोजन किया गया दक्षिण अफ्रीका में। विजेता टीम रही है ऑस्ट्रेलिया की और ऑस्ट्रेलिया ने दक्षिण अफ्रीका को हराकर ये खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में नवनिर्मित संसद भवन का उद्घाटन किसने किया? अभी हाल ही में संसद भवन बनकर तैयार हुआ है, नवनिर्मित है ये। इसका उद्घाटन किया है प्रधानमंत्री मोदी ने। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट फैक्ट को कवर करेंगे तो इसका जो उद्घाटन है ये 28 मई 2023 को किया गया। इसकी आधारशिला कब रखी गई थी? तो 10 दिसंबर 2020 को इसकी आधारशिला रखी गई थी। इसमें एक सिंगोल है जिस पर क्वेश्चन आपसे एग्जाम में क्रिएट किए जा सकते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने नए संसद भवन में पवित्र सिंगोल यानी कि राजदंड की स्थापना की। जो सिंगोल है ये कितने फीट लंबा है? तो ये पाँच फीट लंबा है, जिसके शीर्ष पर नंदी बैल है जो कि न्याय का प्रतीक है। सिंगोल जो है इसका संबंध किस वंश से है? तो चोल वंश से इसका संबंध है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट थे जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मई 2023 में किस देश के सर्वोच्च न्यायालय ने समलैंगिकता को अपराध की श्रेणी से बाहर कर दिया? समलैंगिकता इसको अपराध की श्रेणी से बाहर किया है श्रीलंका ने। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। देश के पहले राज्य का नाम बताइए जहां की विधानसभा ने राइट टू हेल्थ विधेयक को पास किया है। तो ये जो विधेयक है राजस्थान ने पास किया है। डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। देश में कितने नर्सिंग कॉलेज स्थापित करने के लिए मंजूरी दी गई है? तो देश में अभी दोस्तों एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेज स्थापित किए जाएंगे। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। और इनमें से सबसे ज़्यादा सत्ताईस नर्सिंग कॉलेज जो हैं ये उत्तर प्रदेश में स्थापित किए जाएंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में चुनाव आयोग ने किस राज्य में वोट फ्रॉम होम की शुरुआत की है? तो वोट फ्रॉम होम की जो शुरुआत है ये की गई है कर्नाटक में। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में शारजाह क्रिकेट स्टेडियम जो कि यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात में है, इसमें एक स्टैंड का नाम बदलकर किसी भारतीय खिलाड़ी के नाम पर रख दिया गया है। किस भारतीय खिलाड़ी के नाम पर रखा गया? तो सचिन तेंदुलकर, जिसको अपने देश में क्रिकेट का भगवान कहा जाता है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में स्थित तुंगनाथ मंदिर को केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया है?
तुंगनाथ मंदिर जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये दोस्तों उत्तराखंड में स्थित है। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। और केंद्र सरकार ने क्या किया? तो इसे राष्ट्रीय स्मारक घोषित कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 26 बार माउंट एवरेस्ट को फतह करने वाले दुनिया के दूसरे व्यक्ति कौन बन गए हैं? पहले व्यक्ति हैं कामी रीता शेरपा, जिन्होंने 27 बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की। उसके बाद में 26 बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने वाले दूसरे व्यक्ति जो हैं ये बन गए हैं पसंग दावा। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में देश का पहला केवल स्टे रेल ब्रिज बनाया गया? तो ये जो रेल ब्रिज है ये बनाया गया है जम्मू कश्मीर में। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। देश का पहला पूर्ण ई गवर्नेंस वाला राज्य कौन सा बन गया है? केरल बना है। बी ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। हाल ही में किस राज्य सरकार ने तीन नए संरक्षण रिजर्व खिचन, सोरसन और हमीरगढ़ की घोषणा की है? तो इनकी जो घोषणा है ये की गई है राजस्थान में। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान में अब कुल कितने संरक्षण रिजर्व हो गए हैं? तो इनकी संख्या कुल 29 हो गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौथा एशियाई खो खो चैंपियनशिप 2023 कहाँ पर आयोजित किया गया? तो इसका आयोजन किया गया है असम राज्य में। ए ऑप्शन राइट आंसर है। बीआरओ ने किस राज्य में माना गांव में लगे साइन बोर्ड भारत का आखिरी गांव को हटाकर वहां पर भारत का पहला गांव का साइन बोर्ड लगाया है? किस गांव में लगाया है? तो माना गांव में। ये किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये उत्तराखंड में स्थित है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। उत्तराखंड का माना गांव जो है ये भारत का आखिरी गांव की जगह भारत का पहला गांव बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एफएटीएफ ने किस देश की सदस्यता को रद्द कर दिया? एफएटीएफ इसने जो रूस है इसकी सदस्यता को नष्ट कर दिया है, रद्द कर दिया है। हाल ही में किस राज्य ने पदोन्नति में विकलांग कर्मचारियों को चार प्रतिशत का आरक्षण देने की घोषणा की है? पदोन्नति यानी कि दोस्तों प्रमोशन, इसमें विकलांग कर्मचारी जो है इनको चार प्रतिशत प्रतिशत आरक्षण देने की जो घोषणा है ये महाराष्ट्र के द्वारा की गई है। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में कहा विकास के पथ पर एकजुटता के प्रतीक के रूप में भारत ने जी ट्वेंटी पार्क विकसित करने का प्रस्ताव रखा। सीधी सीधी बात यह है कि जी ट्वेंटी पार्क विकसित करने का प्रस्ताव कहाँ पर रखा गया? तो नई दिल्ली में। लेकिन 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 क्वेश्चन आपसे एग्जाम में ऐसे ही घुमा फिरा कर पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश इलेक्ट्रिक वाहनों पर प्रतिबंध लगाने की योजना बना रहा है? तो इलेक्ट्रिक वाहनों पर प्रतिबंध लगाया जाएगा स्विट्जरलैंड में। सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा और ऐसा करने वाला ये दुनिया का पहला देश बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के ज्वालामुखी माउंट मेरपी में मार्च 2023 में उद्गार हुआ है? तो माउंट मेरपी कहाँ का ज्वालामुखी है? दोस्तों ये है इंडोनेशिया का ज्वालामुखी। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा और यहाँ पर मार्च 2023 में उद्गार हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कहा प्रधानमंत्री मोदी ने दुनिया के सबसे लंबे प्लेटफॉर्म सिद्धरुद्रा स्वामी जी हुबली स्टेशन को देश को समर्पित किया है? दोस्तों ये दुनिया का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म बन गया है। ये प्लेटफॉर्म कहाँ पर स्थित है? तो ये कर्नाटक में स्थित है। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। और याद रखिएगा ये दुनिया का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म वाला स्टेशन बन गया है। इससे पहले स्वामी सिद्धरुद्रा जी रेलवे स्टेशन जो है, इससे पहले गोरखपुर का जो प्लेटफॉर्म था ये सबसे लंबा प्लेटफॉर्म था, लेकिन इसका रिकॉर्ड ब्रेक कर कर स्वामी सिद्धरुद्रा जो रेलवे स्टेशन है ये सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन बन गया है। इसकी लंबाई कितनी है? तो याद रखिएगा 1507 मीटर इसकी लंबाई है। बात करें गोरखपुर रेलवे स्टेशन की लंबाई कितनी थी तो तेरह सौ छियासठ दशमलव तीन तीन मीटर इसकी लंबाई थी। फ्रिंजेक्स 2023 संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच में आयोजित हुआ है? तो भारत और फ्रांस के बीच में आयोजित किया गया है फ्रिंजेक्स सैन्य अभ्यास को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। भारत और किस देश की नौसेना के बीच वरुण अभ्यास का 21वां संस्करण आयोजित किया गया? तो वरुण अभ्यास जो है ये भी भारत और फ्रांस के बीच में आयोजित किया जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। रायसीना डायलॉग 2023 में चीफ गेस्ट के तौर पर किस देश के प्रधानमंत्री ने हिस्सा लिया था? तो इटली के प्रधानमंत्री ने हिस्सा लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 में भारत की रैंकिंग बताइए। तो ये जो सूचकांक है इसमें भारत की रैंकिंग रही है बयालीसवीं। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। केंद्र सरकार ने किस उद्देश्य से पीएम प्रणाम योजना को तैयार किया? तो पीएम प्रणाम योजना जो है ये केमिकल फर्टिलाइजर का उपयोग कम करने के उद्देश्य से इसको शुरू किया गया है। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। केंद्र सरकार ने युवा लेखकों को मार्गदर्शन देने के लिए कौन सी योजना शुरू की? तो युवा 2.0 योजना को शुरू किया गया है। हाल ही में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने किस वर्ष तक फाइलेरिया को समाप्त करने के लिए राष्ट्रव्यापी अभियान सर्व दवा सेवन को चलाया है? तो ये जो अभियान है 2027 तक के लिए चलाया गया है। B option is the correct answer. मार्च 2023 में पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ने किस राज्य के जाजपुर में 1300 साल पुराना बौद्ध स्तूप खोजा है? तो दोस्तों 1300 साल पुराना बौद्ध स्तूप जो है ये खोजा गया है ओडिशा में। सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ओडिशा का जाजपुर है जहां पर इसको खोजा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विकासशील देशों को आवश्यक चिकित्सा आपूर्ति प्रदान करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने किस परियोजना की घोषणा की? आरोग्य मैत्री की। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इसकी घोषणा कब की गई है? तो याद रखिएगा जनवरी 2023 में इसकी घोषणा कर दी गई थी।
Next question, FIFA under 20 विश्व कप 2023 की मेजबानी किस देश ने की? तो इसकी जो मेज़बानी है ये अर्जेंटीना ने की थी और इसमें विजेता रहा है उरुग्वे। याद रखिएगा विजेता देश कौन सा है तो उरुग्वे है और मेज़बानी की थी अर्जेंटीना देश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार की पीएम मित्र योजना इनमें से किससे संबंधित है? पीएम मित्र योजना कपड़ा उद्योग से संबंधित है। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट फैक्ट को डिस्कस करेंगे। ये जो योजना है इसकी घोषणा अक्टूबर 2021 में की गई थी। शुभारंभ और मंजूरी कब मिली है? तो 17 मार्च 2023 को। इसका उद्देश्य कपड़ा उद्योग में निवेश को बढ़ावा देना तथा विश्व स्तर पर प्रतिस्पर्धा बनाए रखना इसका उद्देश्य है। पीएम मित्र में का फुल फॉर्म क्या है? तो PM mega integrated textile region and apparel इसका फुल फॉर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीएम मित्र योजना के तहत पीएम मित्र पार्क स्थापित करने के लिए केंद्र सरकार ने कितने राज्यों के कितने शहरों को चयनित किया? तो सात राज्यों के सात शहरों को चयनित किया गया है पीएम मित्र पार्क स्थापित करने के लिए। ये कौन-कौन से हैं? तो उत्तर प्रदेश का लखनऊ है, मध्य प्रदेश का धार है, गुजरात का नवसारी है, महाराष्ट्र का अमरावती है, कर्नाटक का कलबुर्गी, तेलंगाना का वारंगल और तमिलनाडु का विरुधनगर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की? तो इसकी जो मेजबानी है ये फिजी देश ने की है। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। Static GK से यहाँ दो क्वेश्चन बन जाते हैं। प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ पर हुआ, कब हुआ? तो 1975 में महाराष्ट्र के नागपुर में इसको किया गया था। ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन जो है इससे प्रीवियस वाला ये 2018 में और मॉरिशस के लुइस में आयोजित किया गया था। अब बात हम कर रहे हैं बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन की, तो इसकी जो मेज़बानी है ये फिजी देश को दी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन को और बढ़ेंगे। किसने पुस्तक पावर ऑफ वन थॉट लिखी है? तो पावर ऑफ वन थॉट पुस्तक जो है ये लिखी गई है दोस्तों बी के शिवानी के द्वारा। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में जल स्रोतों की संख्या की गणना की रिपोर्ट के आधार पर सर्वाधिक जल स्रोत किस राज्य में है? तो सर्वाधिक जल स्रोत जो है ये पश्चिम बंगाल में है। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ल्ड बैंक का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि भारतीय मूल के जो अजय बंगा हैं इनके लिए वर्ल्ड बैंक का नया अध्यक्ष नियुक्त कर दिया गया है। छठवां हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इसका जो आयोजन है ये ढाका में किया गया। ढाका कहाँ है? तो ये बांग्लादेश की राजधानी है। इस सम्मेलन की जो अध्यक्षता है ये बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना की हसीना ने की है। थीम है partnership for peace, prosperity and a resilient future इसकी थीम रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में कोंध जनजाति द्वारा बीज उत्सव बिहान मेला का आयोजन किया गया? बीज उत्सव बिहान मेला का जो आयोजन है ये किया गया ओडिशा में। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ओडिशा का जो नयागढ़ जिला है यहाँ पर इसका आयोजन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के बल्लेबाज शुभमन गिल ने किस टीम के खिलाफ वनडे मैच में दोहरा शतक लगाया और ऐसा करने वाले पांचवें भारतीय बल्लेबाज एवं सबसे युवा बल्लेबाज बन गए हैं? तो शुभ शुभमन गिल जो हैं इन्होंने न्यूजीलैंड के खिलाफ में ये दोहरा शतक लगाया और ऐसा करने वाले ये पांचवें और सबसे युवा बल्लेबाज बन गए। सबसे पहले भारतीय बल्लेबाज कौन है जिन्होंने दोहरा शतक लगाया था? आप सभी जानते होंगे अगर क्रिकेट आपको पसंद होगा तो। दोस्तों ये थे सचिन तेंदुलकर जिन्होंने सबसे पहले दोहरा शतक लगाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? इसके नए अध्यक्ष जो हैं ये बने हैं A K Jain. A option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जिले को देश का पहला संविधान साक्षर जिला घोषित किया गया? ये किया गया है केरल के कोल्लम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे ज़्यादा 27 बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने का रिकॉर्ड किसने बनाया? तो इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपके लिए पहले ही बता चुकी हूँ। ये जो रिकॉर्ड है ये कामी रीता शेरपा ने बनाया है। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में एशियाई चेस एक्सीलेंस अवार्ड 2023 में किस राज्य के मुख्यमंत्री को चेस को प्रमोट करने के लिए मैन ऑफ द ईयर का खिताब दिया गया? ये खिताब दिया गया है तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के लिए। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? तो एम के स्टालिन जो हैं ये तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं। और दोस्तों इन्हें चेस को प्रमोट करने के लिए मैन ऑफ द ईयर का खिताब दिया गया है। आप सभी जानते होंगे जो ग्रैंड मास्टर हैं ज़्यादा से ज़्यादा वो तमिलनाडु राज्य से ही बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त यानी कि सीवीसी कौन बने हैं? दोस्तों ये बन गए हैं प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय पुरुष युगल जोड़ी का नाम बताइए। सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी जो हैं इनकी जोड़ी ने मिलकर पहली भारतीय पुरुष जोड़ी बन गई है जिन्होंने बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप का खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईपीएल इतिहास में 7000 रन बनाने वाले पहले क्रिकेटर कौन बन गए हैं? दोस्तों पहले क्रिकेटर जो हैं ये बन गए हैं Virat Kohli. A option is the right answer. Next question, देश की पहली इंट्रा नोजल कोविड वैक्सीन का नाम बताइए जिसे केंद्र सरकार ने 26 जनवरी 2023 को लॉन्च किया। इंट्रा नोजल कोविड वैक्सीन यानी कि कोविड की ऐसी वैक्सीन जिसको नोज यानी कि नाक के द्वारा इंसर्ट किया जाएगा, ये वैक्सीन है एनकोवैक। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इसे किसने डेवलप किया? तो भारत बायोटेक कंपनी के द्वारा इस वैक्सीन को डेवलप किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में गोल्डन ग्लोब रेस पूरी करने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं?
ये बने हैं Abhilash Tomy. A option right answer हो जाएगा। हाल ही में मैन ऑफ द सेंचुरी की उपाधि से किसे सम्मानित किया गया? तो पंडित रामकिशन जो हैं इनके लिए मैन ऑफ द सेंचुरी की उपाधि से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली पानी के नीचे समुद्री सुरंग कहाँ पर बनाई जा रही है? तो पानी के नीचे पहली समुद्री सुरंग जो है इसको बनाया जा रहा है मुंबई में। डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शहर की पुलिस ने देश की पहली बार पुलिस ड्रोन यूनिट लॉन्च की? तो इसको लॉन्च किया है चेन्नई ने। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में चलने का अधिकार यानी कि राइट टू वॉक लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना? तो ये बन गया है दोस्तों पंजाब राज्य। भारत और किस देश की वायुसेना के बीच में कोप इंडिया 2023 आयोजित किया गया? तो कोप इंडिया 2023 सैन्य अभ्यास जो है इसको दोस्तों भारत और यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात के बीच में आयोजित किया गया है। नेक्स्ट हमारे यहाँ पर क्वेश्चन है, कोंकण 2023 द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास जो है ये किन दो देशों के बीच में आयोजित किया गया? तो कोंकण 2023 जो है इसको आयोजित किया गया भारत और ब्रिटेन के बीच में। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ब्रिटेन की जगह अगर आपको यूके लिखा मिलता है तो इसको भी आप करेक्ट आंसर लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो रश्मि शुक्ला जो है इनको एसएसबी का नया महानिदेशक यानी कि डीजी बनाया गया है। विश्व क्षय रोग दिवस कब मनाया जाता है? तो इसको मनाया जाता है 24 मार्च को। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले इस दिवस की थीम को हम जान लेते हैं। तो yes we can end TB यानी कि हाँ हम टीबी को समाप्त कर सकते हैं, इस दिवस की थीम रही है। किस दिवस की थीम है? तो याद रखिएगा ये विश्व क्षय रोग दिवस की थीम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने भारत को 2025 तक टीबी मुक्त करने के लिए कौन सी योजना शुरू की है? तो भारत को टीबी मुक्त करने के लिए निक्षय पोषण योजना को शुरू किया गया है। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, SAFF यानी कि South Asian Football Federation Championship 2023 किस देश की टीम ने जीती है? तो ये जो चैंपियनशिप है इसको जीता है अपने देश भारत ने। सी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। टाइम मैगजीन द्वारा वर्ष 2023 में जारी दुनिया के महानतम स्थानों की सूची में भारत के किन स्थानों को शामिल किया गया? तो ओडिशा का मयूरभंज और लद्दाख, इन दोनों को शामिल किया गया है। ऑप्शन सी उपर्युक्त दोनों, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next question, FIH hockey pro league 2022-23 की चैंपियन टीम कौन सी बनी है? तो ये बन गई है नीदरलैंड। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर है।
पुरुष हॉकी टीम जो है ये कौन से नंबर पर रही है? तो याद रखिएगा भारत की जो पुरुष हॉकी टीम है इस चैंपियनशिप में चौथे स्थान पर रही है। Next question, Vipin the man behind the uniform पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं दोस्तों Rachna Bisht Rawat, B option right answer. Next question, वैज्ञानिकों के अनुसार मानव इतिहास का सबसे गर्म महीना कौन सा रहा है? तो दोस्तों मानव इतिहास का सबसे गर्म महीना 2023 में जून का रहा है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फेसबुक और Instagram की पेरेंट कंपनी मेटा है, इसने माइक्रो ब्लॉगिंग ऐप लॉन्च किया है। इस ऐप का आपको नाम बताना है। तो माइक्रो ब्लॉगिंग ऐप जो है इसका नाम है Threads. B option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय महिला क्रिकेट टीम में जगह बनाने वाली असम की पहली महिला खिलाड़ी कौन बन गई? ये बनी है दोस्तों उमा छेत्री। आई होप इन सभी क्वेश्चन के आंसर आप पहले से ही जानते होंगे। आपने हमारी Current Affairs की जो डिटेल वीडियो है उनको देख रखा होगा। अगर नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर सभी most important topic wise current affairs की प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियो को देखें और डिटेल Current Affairs की जो वीडियो है उनको भी देखें। सारा का सारा Current Affairs वहीं पर दोस्तों आपका कवर हो जाएगा। और अगर जल्दी से क्विक एंड फास्ट रिवीजन आप करना चाहते हैं तो आप हमारी eBook को बाय कर लें, उनसे भी आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। eBook आपके एग्जाम के लिए रामबाण साबित होंगी। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं फिर से आपको याद दिला देती हूँ, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर हिट करें ताकि हमारे आने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो जो है उनके नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम और सबसे पहले आप सभी के लिए मिल सकें। चलिए तो हम हमारे क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ग्रीस के दूसरी बार प्रधानमंत्री कौन बने? किरियाकोस मित्सोताकिस जो है ये ग्रीस के दूसरी बार प्रधानमंत्री बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, AIFF यानी कि ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन पुरुष फुटबॉलर ऑफ द ईयर 2023 का पुरस्कार किसे दिया गया? दोस्तों ये जो पुरस्कार है ये दिया गया है लालियानजुआला छांगटे के लिए। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ये कहाँ के निवासी हैं? तो याद रखिएगा ये मिजोरम के निवासी हैं, इनका नाम आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया के 10वें सबसे अमीर शहरों की सूची में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर है? तो दोस्तों इसमें न्यूयॉर्क शहर जो है ये शीर्ष स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में उत्तर प्रदेश के अमरोहा ढोलक को जीआई टैग दिया गया। यह ढोलक उत्तर प्रदेश के किस जिले में बनता है? तो ये जो ढोलक है अमरोहा ढोलक, ये उत्तर प्रदेश के अमरोहा जिले में ही बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड दिया गया? ये जो अवार्ड है ये दिया गया है गंगूबाई काठियावाड़ी मूवी के लिए। इस मूवी के डायरेक्टर कौन है? तो ये भी आपको याद रखना है, संजय लीला भंसाली जो हैं वो इस मूवी के डायरेक्टर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में लिंडा याकारिनो किस सोशल मीडिया की नई सीईओ बनी है?
दोस्तों लिंडा याकारिनो जो है ये ट्विटर की सीईओ बन गई हैं। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। लिंडा याकारिनो जो है इनको एलन मस्क की जगह पर रिप्लेस किया गया है और ट्विटर का नया सीईओ बना दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह ने कहाँ पर दुनिया की पहली नैनो डीएपी लॉन्च की है? तो इसको नई दिल्ली में लॉन्च किया गया। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मई 2023 में वर्तमान उपराष्ट्रपति कौन है? जगदीप धनखड़। इन्होंने किस राज्य में नाथूराम मिर्धा की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो नाथूराम मिर्धा की जो प्रतिमा है, मूर्ति है, इसका अनावरण किया गया है राजस्थान में। सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। किसने अनावरण किया है? तो देश के वर्तमान उपराष्ट्रपति ने इसका अनावरण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में हेरिटेज फेस्टिवल का उद्घाटन किया गया? तो इसका जो उद्घाटन है दोस्तों ये किया गया गोवा में। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इस हेरिटेज फेस्टिवल का उद्देश्य क्या है? तो राज्य के सांस्कृतिक पर्यटन को बढ़ावा देना इसका प्रमुख उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रायना बरनावी किस देश की अंतरिक्ष में उड़ान भरने वाली पहली महिला यात्री बन गई हैं? Option number B Saudi Arab. Saudi Arab की पहली महिला यात्री बन गई हैं रायना बरनावी। चलिए next question, FIDE live ranking में विश्वनाथ आनंद को पछाड़कर भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी कौन बन गए? F I D E live ranking जो है इसमें अपने देश भारत के विश्वनाथ आनंद जो हैं इनको पछाड़कर भारत के नंबर वन शतरंज ग्रैंड मास्टर जो हैं दोस्तों ये बन गए हैं गुकेश डी। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय क्रिकेटर मनोज तिवारी ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लिया। इन्होंने किस वर्ष में क्रिकेट से डेब्यू किया था? तो वर्ष 2008 में इन्होंने क्रिकेट से डेब्यू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय मूल के किस व्यक्ति को टेस्ला कंपनी का चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर नियुक्त किया है? दोस्तों वैभव तनेजा जो है इनको टेस्ला कंपनी का चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर नियुक्त किया गया है। याद रखिएगा ये भारतीय मूल के हैं, इसलिए क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। केंद्रीय गृह सचिव का नाम बताइए जिनका कार्यकाल सरकार ने चौथी बार बढ़ा दिया है। तो चौथी बार कार्यकाल बढ़ाया गया है अजय कुमार भल्ला का। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ये अगस्त 2024 तक अब इस पद पर बने रहेंगे। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस कंपनी को चौदहवीं महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है? तो ओएनजीसी लिमिटेड जो है इसके लिए ये दर्जा दिया गया है। और याद रखिएगा ऑयल इंडिया लिमिटेड जो है ये भारत की तेरहवें नंबर की महारत्न कंपनी बन गई है। चौदहवीं नवरत्न कंपनी कौन सी बनी है? तो ओएनजीसी विदेश लिमिटेड बन गई है।
विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप में व्यक्तिगत गोल्ड मेडल जीतने वाली सबसे कम उम्र की खिलाड़ी कौन बनी है? आदिति स्वामी, और ये महज सत्रह साल की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, होमोसेक्सुअलिटी शब्द के इस्तेमाल पर किस देश की सरकार ने प्रतिबंध लगाया? होमोसेक्सुअलिटी यानी कि समलैंगिकता जो शब्द है इस पर इस्तेमाल करने पर जो इराक की सरकार है इसने प्रतिबंध लगाया है। सी ऑप्शन राइट आंसर है। केरल विधानसभा ने राज्य का नाम बदलकर क्या रखने का प्रस्ताव पारित किया है? क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो केरल का जो नाम है ये अब केरलम हो जाएगा। वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 में भारतीय खिलाड़ियों ने कुल कितने मेडल जीते? तो टोटल 26 मेडल जीते हैं। सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट फैक्ट को डिस्कस करेंगे तो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स जो है 2023 में हुए हैं, इनका इकतीसवां संस्करण रहा है। आयोजन चीन के चेंगदू में हुआ। पदक तालिका में पहला स्थान चीन का रहा है। भारत ने कुल 26 पदक जीते हैं, इनमें से 11 गोल्ड हैं, 5 सिल्वर और 10 ब्रॉन्ज मेडल हैं। पदक तालिका में सातवां स्थान हासिल किया है अपने देश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने लिम्फेटिक फाइलेरियासिस बीमारी को किस वर्ष तक भारत से समाप्त करने का लक्ष्य रखा है? तो ये जो लक्ष्य है 2027 तक रखा गया है। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। लिम्फेटिक फाइलेरियासिस जो बीमारी है इसको आम भाषा में आप सभी जानते होंगे हाथी पांव कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने इंदिरा गांधी मुफ्त स्मार्टफोन योजना 2023 को शुरू किया है? ये योजना शुरू की गई है राजस्थान के द्वारा। डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इस योजना के तहत राजस्थान में महिलाओं को मुफ्त मोबाइल फोन, इंटरनेट और वॉइस कॉल सेवाएं प्रदान की जाएंगी। रूस के चंद्र मिशन का नाम बताइए जिसे भारत के चंद्रयान थ्री से पहले चांद पर लैंड करने के लिए लॉन्च किया गया था। दोस्तों आप सभी जानते होंगे 14 जुलाई को अपने देश भारत ने चंद्रयान थ्री को लॉन्च किया। रूस ने उसके बाद में लूना 25 जो है इसको लॉन्च किया चांद पर सबसे पहले दक्षिणी ध्रुव पर लैंड करने के उद्देश्य से। याद रखिएगा इसका नाम क्या था? Luna 25। A option right answer हो जाएगा। लेकिन क्या हुआ, ये जो लैंडिंग थी ये सफल रूप से नहीं कर पाया और क्रैश हो गया। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, प्रसिद्ध परमाणु भौतिक विज्ञानी विकास सिन्हा का निधन अगस्त 2023 में हो गया, उनको कौन सा अवार्ड मिल चुका है? तो दोस्तों इनको वर्ष 2001 में पद्मश्री दिया गया। कब? 2001 में। और पद्म भूषण पुरस्कार जो है ये 2010 में प्रदान किया गया था। तो इनको बी और सी दोनों पुरस्कार दिए गए। डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। लोकसभा में पेश किए गए विधेयक में इंडियन पिनल कोड को खत्म करके किस संहिता को लागू करने का प्रावधान है? तो दोस्तों इसमें भारतीय न्याय संहिता बीएनएस जो है इसको लागू करने का प्रावधान है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, लोकसभा में पेश किए गए विधेयक में कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर को खत्म करके किस संहिता को लागू करने का प्रावधान है?
तो दोस्तों कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर यानी कि सीआरपीसी को खत्म करके कौन सी संहिता चालू की जाएगी? तो भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, ऑप्शन नंबर बी जो है ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के नए चेयरमैन कौन बन गए हैं? Sanjay Kumar Agarwal, D option right answer हो जाएगा। बिजली की कमी से जूझ रहे लोगों के लिए किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री सौर मिशन योजना को चालू किया है? मेघालय के लिए। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंबोडिया के नए प्रधानमंत्री का नाम बताइए। कंबोडिया के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं Hun Sen. Next question, hockey Asia championship trophy 2023 का खिताब किसने जीता? तो दोस्तों हॉकी एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है भारत ने। सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इसका कौन सा संस्करण था? तो इस वर्ष 2023 में सातवां संस्करण है। आयोजन कहाँ पर किया? तो तमिलनाडु के चेन्नई में इसका आयोजन किया गया। विजेता टीम रही है अपने देश भारत की और भारत ने मलेशिया को हराकर ये खिताब अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अबुआ आवास योजना की घोषणा की है? अबुआ आवास योजना, इसकी जो घोषणा है ये झारखंड के द्वारा की गई। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। झारखंड, यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? तो हेमंत सोरेन जो है ये झारखंड के मुख्यमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरोप का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी माउंट एटना में विस्फोट हुआ, यह किस देश में स्थित है? माउंट एटना ये स्थित है इटली देश में। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा और हाल ही में इसमें विस्फोट हुआ है। सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक का नाम बताइए जिनका निधन 15 अगस्त 2023 को हुआ। दोस्तों इनका नाम है Vindeshwar Pathak. B option right answer हो जाएगा। जो बिंदेश्वर पाठक है ये देश में स्वच्छता अभियान जो है इसमें अहम भूमिका निभाने वाले हैं और इनका जो निधन है ये 15 अगस्त 2023 को हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मशहूर खिलाड़ी मोहम्मद हबीब का निधन हो गया, वह किस खेल से जुड़े हुए थे? तो ये भारतीय फुटबॉलर है। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। किस पुरुष खिलाड़ी को जुलाई 2023 का ICC player of the month award दिया गया? ये दिया गया है क्रिस वोक्स को। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ये कहाँ के खिलाड़ी हैं? तो दोस्तों ये इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। पहले पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इसका जो आयोजन है ये गुजरात के गांधीनगर में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पीएम ई बस सेवा योजना को मंजूरी दी गई, इसके तहत देश के एक सौ उनहत्तर शहरों में कितनी इलेक्ट्रिक बसें चलाई जाएंगी? तो इसके तहत पूरी दस हजार बसें चलाई जाएंगी। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट महिलाओं के लिए रूढ़िवादी शब्दों पर रोक लगा दी। इस हैंडबुक के अनुसार अफेयर शब्द की जगह क्या इस्तेमाल होगा? तो अफेयर शब्द जो है इसकी जगह शादी से इतर रिश्ता शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा। हाल ही में कौन नालंदा विश्वविद्यालय के नए कुलपति नियुक्त हुए हैं? तो नालंदा विश्वविद्यालय जो है इसके नए कुलपति बन गए हैं अरविंद पनगड़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश में मालाबार नौसेना अभ्यास 2023 का आयोजन किया गया? इसका जो आयोजन है ये ऑस्ट्रेलिया में किया गया। बी ऑप्शन राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट फैक्ट को डिस्कस करेंगे। मालाबार अभ्यास 2023 जो है कौन सा संस्करण रहा है 2023 में? तो सत्ताईसवां संस्करण है। आयोजन ऑस्ट्रेलिया में हुआ 11 से 21 अगस्त 2023 तक। शामिल देश कौन से हैं? तो भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका, ये चार देश इसमें शामिल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के नए प्रमुख कौन बन गए? तो ये बने हैं रवि सिन्हा। रॉ का फुल फॉर्म आप सभी कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे। इसका फुल फॉर्म होता है research and analysis wing. Next question, Chandigarh international airport का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा गया? तो इसका नया नाम हो गया है Shaheed Bhagat Singh international airport. Next हमारा क्वेश्चन है, हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल के नाम पर किस स्टेडियम का नामकरण किया गया? तो रायबरेली हॉकी स्टेडियम जो है इसका नाम बदलकर रानी रामपाल के नाम पर रखा गया और इसका नाम क्या होगा? तो रानीज गर्ल्स हॉकी स्टेडियम इसका नया नाम होगा। क्या होगा? Rani's girls hockey stadium. Next question है, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के तीन वर्ष पूर्ण होने के अवसर पर कहा स्वनिधि महोत्सव का शुभारंभ किया? स्वनिधि महोत्सव इसका शुभारंभ किया गोरखपुर में। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। केंद्र सरकार ने चोरी या गुम हुए मोबाइल को ब्लॉक और ट्रैक करने के लिए किस पोर्टल को लॉन्च किया? तो दोस्तों इसमें संचार साथी पोर्टल को लॉन्च किया है। ए ऑप्शन राइट आंसर है। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की पहली महिला अध्यक्ष कौन बन गई हैं? रवनीत कौर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक मोबाइल स्पीड के मामले में दुनिया में शीर्ष पर कौन सा देश रहा है? तो कतर देश जो है इसमें शीर्ष स्थान पर रहा है। पेटीएम ने किसे अपना नया प्रेसिडेंट नियुक्त किया है? भावेश गुप्ता जो है इनको पेटीएम का नया प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया। एशियन वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते? तो भारत ने इस प्रतियोगिता में कुल तीन पदक जीते हैं और तीनों पदक याद रखिएगा सिल्वर मेडल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिला हॉकी जूनियर एशिया कप 2023 का खिताब किस देश ने पहली बार जीता? अपने देश भारत ने। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट फैक्ट को डिस्कस करेंगे। महिला हॉकी जूनियर एशिया कप 2023 आयोजन कहाँ पर किया गया? काकामिगाहारा जापान में तीन से 11 जून 2023 तक। 2023 में आठवां संस्करण रहा है और विजेता देश अपना देश भारत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जून 2023 में किस टीम ने पुरुष hockey junior Asia cup championship 2023 को जीता है? ये जो चैंपियनशिप है ये भी अपने देश भारत ने ही जीत ली है। सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। फिनलैंड के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए? पेटेरी ओरपो।
दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया यानी कि बीआई का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? आधव अर्जुन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023 यानी कि वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2023 में भारत कौन से स्थान पर है? 127वें नंबर पर है। पहले स्थान पर कौन है? तो याद रखिएगा आइसलैंड देश जो है वो इस इंडेक्स में पहले स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शराब पर स्वास्थ्य चेतावनी लागू करने वाला दुनिया का दूसरा और यूरोप का पहला देश कौन सा बना है? आंसर आयरलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय को वर्ष 2023 में फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान सेवेलियर डे ला लीजन डोहिनूर से सम्मानित किया गया? इससे सम्मानित किया गया है एन चंद्रशेखरन के लिए। उड़ने वाली छिपकली की नई प्रजाति गैको मिजोरमेंसिस की खोज किस राज्य में हुई? तो इसकी जो खोज है ये मिजोरम राज्य में की गई है। संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन बन गए? आप सभी जानते हैं डॉक्टर मनोज सोनी जो है इनको यूपीएससी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया। यूपीएससी इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन इसका फुल फॉर्म होता है। 1 अक्टूबर 1926 को इसकी स्थापना हुई थी। और दोस्तों इसका जो मुख्यालय है ये कहाँ पर है? तो न्यू दिल्ली में इसका मुख्यालय है। देश के नए कानून मंत्री कौन बन गए? दोस्तों ये बने हैं Arjun Ram Meghwal. D option right answer हो जाएगा। देश का पहला राष्ट्रीय बांध सुरक्षा केंद्र कहाँ पर स्थापित किया गया? तो इसको राजस्थान के जयपुर में स्थापित किया गया है। त्रिपुरा टूरिज्म के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? तो दोस्तों सौरव गांगुली जो हैं ये इसके नए ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आईपीएल 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो चेन्नई सुपर किंग्स ने जीता है। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। और चेन्नई सुपर किंग्स जो है इसने गुजरात टाइटंस को हराकर ये खिताब अपने नाम कर लिया है। दिल्ली नगर निगम की नई महिला मेयर कौन चुनी गई है? दोस्तों दिल्ली नगर निगम जो है इसकी महिला मेयर बन गई हैं Shelly Oberoi. B option right answer हो जाएगा। Best FIFA women's football award 2022 किसे दिया गया? ये जो अवार्ड है एलेक्सिया पुटेलस के लिए दिया गया है। सबसे शानदार गोल करने के लिए फीफा पुरस्कार 2022 के विजेता का नाम बताइए। तो ये जो पुरस्कार है मार्सिन ओलेक्सी के लिए दिया गया। सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ये कहाँ के खिलाड़ी हैं? तो याद रखिएगा ये पोलैंड के खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन है इकहत्तरवीं मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता 2022 का खिताब किसने जीता है? ये जीता है दोस्तों यूएसए यानी कि अमेरिका की आर बोनी ग्रेबियल ने। और इससे पहला जो 2021 का खिताब था ये अपने देश की बेटी हरनाज कौर संधू ने जीता था। 2022 का जो खिताब है ये जनवरी 2023 में प्रदान किया गया था। सभी जनजातीय लोगों को बेसिक डॉक्यूमेंट प्रदान करने वाला देश का पहला जिला कौन सा बना है? दोस्तों ये बन गया है वायनाड। ये कहाँ का जिला है? तो याद रखिएगा ये केरल राज्य का जिला है वायनाड। और सभी जनजातीय लोगों को बेसिक डॉक्यूमेंट प्रदान करने वाला ये देश का पहला जिला बन गया है।
माघी मेला कहाँ पर आयोजित किया गया? तो इसका आयोजन किया गया है पंजाब में। नेक्स्ट क्वेश्चन, गधों के लिए भारत का पहला संरक्षण पार्क कहाँ पर स्थापित किया गया? तो इसको स्थापित किया गया है लेह में। सी ऑप्शन राइट आंसर है। भारत का पहला डिजिटल साइंस पार्क कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? तो इसको केरल में स्थापित किया जाएगा। इसी क्रम में हम जान लेते हैं कि भारत का पहला भूवैज्ञानिक पार्क यानी कि जियोलॉजिकल पार्क जो है इसको किस राज्य में बनाया जाएगा? तो इसको मध्य प्रदेश के जबलपुर में बनाया जाएगा। यहाँ पर D option Madhya Pradesh right answer हो जाएगा। अगर आपसे शहर पूछा जाता है तो जबलपुर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। राष्ट्रीय खनिज विकास निगम ने किस बॉक्सर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो निखत जरीन के लिए बनाया है। सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा राज्य देश का पहला पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य बन गया है? आंसर है केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। दुनिया की पहली पूरी तरह से डिजिटल पार्टी कौन सी बन गई है? तो बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी जो है ये पूरी तरह से डिजिटल पार्टी बन गई है। उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के सभी सरकारी वाहनों को इलेक्ट्रिक वाहनों में बदलने का लक्ष्य कब तक के लिए तय किया है? तो वर्ष 2030 तक के लिए ये लक्ष्य रखा गया है। बिहार के किस जिले में थावे महोत्सव को आयोजित किया गया? तो थावे महोत्सव जो है इसको गोपालगंज में आयोजित किया गया। सी ऑप्शन राइट आंसर है। मैनुएला रोका बोटे किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी? इक्वेटोरियल गिनी की। डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Mathrubhumi book of the year पुरस्कार 2023 किसने जीता? प्रसिद्ध लेखक डॉक्टर पैगी मोहन ने यह पुरस्कार जीता है। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इनकी पुस्तक है वंडर्स किंग्स एंड मर्चेंट्स, इसके लिए इनको ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल का निधन 25 अप्रैल 2023 को हो गया? इनका जो निधन हुआ है ये 25 अप्रैल को हुआ है 2023 में। ये पंजाब के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। कितने बार दोस्तों? ये पंजाब के मुख्यमंत्री 5 बार रह चुके हैं और इन्हें भारत के दूसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शहर में देश का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा जयपुर में। डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ब्रिटिश एफ फोर चैंपियनशिप में पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने? जेडन पारियर। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास अजय वॉरियर 2023 का आयोजन किया गया? तो यूनाइटेड किंगडम और भारत के बीच में अजय वॉरियर का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार खादी हस्तशिल्प और हैंडलूम का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो मैथिली ठाकुर के लिए बनाया गया है। ये ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर है। जनवरी 2023 में किसे असम राज्य का सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव से सम्मानित किया गया? ये दिया गया डॉक्टर तपन सेकिया के लिए। और इससे प्रीवियस जो अवार्ड था 2022 का, ये उद्योगपति रतन टाटा जी के लिए दिया गया था। एशिया की पहली हाइड्रोजन ट्रेन किस देश में लॉन्च हुई है?
तो ये जो ट्रेन है चीन में लॉन्च कर दी गई है। बी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के नए उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन बन गए हैं? पंकज कुमार सिंह। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गृह मंत्री अमित शाह ने किस पुलिस स्टेशन को देश के नंबर वन पुलिस स्टेशन के रूप में पुरस्कार दिया? Aska police station. A option यहाँ पर राइट आंसर है। राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप संतोष ट्रॉफी 2023 की विजेता टीम का नाम बताइए। ये जीता है कर्नाटक ने। बी ऑप्शन राइट आंसर है। उपविजेता टीम कौन सी रही है? मेघालय की। जो कर्नाटक है इसने मेघालय को हराकर ये चैंपियनशिप अपने नाम कर ली। शुरुआत कब की गई थी संतोष ट्रॉफी की? तो वर्ष 1941 में की गई थी और 2023 में इसका कौन सा संस्करण है? तो ये इसका छिहत्तरवां संस्करण है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस शहर में पूर्वोत्तर का पहला एम्स स्थापित किया गया जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी ने किया है? पूर्वोत्तर का पहला एम्स जो है ये गुवाहाटी में स्थापित किया गया है। गुवाहाटी कहाँ पर है? तो याद रखिएगा असम राज्य में है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंडेक्स 2023 में निवेश के मामले में भारत की रैंकिंग क्या है? पांचवी रैंकिंग है। सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। पहले नंबर पर कौन है? तो याद रखिएगा यूएसए जो है वो इस रैंकिंग में प्रथम स्थान यानी कि पहले नंबर पर है। बिहार सरकार ने तकनीकी शिक्षण संस्थानों में आईटी नेटवर्क को मजबूत करने के लिए कौन सा प्रोजेक्ट शुरू किया? Electronic knowledge network. A option right answer है। मोजाम्बिक की यात्रा करने वाले भारत के पहले विदेश मंत्री कौन बने हैं? एस जयशंकर बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। किस देश में भारत द्वारा बनाए गए बुजी ब्रिज का उद्घाटन विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किया? तो विदेश मंत्री जो हैं एस जयशंकर, अभी ये कहाँ पर गए थे? तो मोजाम्बिक की यात्रा पर गए थे और यहाँ पर भारत के द्वारा एक बुजी ब्रिज बनाया गया है, इसका उद्घाटन करने के लिए गए थे। ये जो बुजी ब्रिज है किस नदी पर बनाया गया? तो इसको बुजी नदी पर ही बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे दोस्तों और यहाँ पर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस राज्य के किविथु गांव में वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम की शुरुआत की गई? अरुणाचल प्रदेश में ये शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का पहला डोंगरी संस्करण जारी किया गया। डोंगरी किस केंद्र शासित प्रदेश में बोले जाने वाली भाषा है? तो डोंगरी भाषा जो है ये जम्मू कश्मीर में बोली जाती है। फ्रीडम हाउस इंडेक्स के अनुसार किसे दुनिया का सबसे कम आज़ाद देश का दर्जा दिया गया? तिब्बत के लिए ये दर्जा दिया गया है। सबसे कम आज़ाद देश माना गया है तिब्बत। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने सूडान में गृह युद्ध में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए कौन सा अभियान चलाया? ऑपरेशन कावेरी के लिए। इसी सीरीज में हम जान लेते हैं कि तुर्की और सीरिया में आए विनाशकारी भूकंप से पीड़ित लोगों की सहायता के लिए भारतीय सेना ने कौन सा ऑपरेशन चलाया है? तो भारतीय सेना के द्वारा ऑपरेशन दोस्त को चलाया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन, चक्रवात मोचा से प्रभावित म्यांमार की सहायता के लिए भारत ने कौन सा ऑपरेशन शुरू किया? तो ऑपरेशन करुणा को शुरू किया गया था। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2023 के लिए किसे चुना गया? तो आशा भोसले के लिए चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने ईल मछली की एक नई प्रजाति किस राज्य में खोजी है? तो ईल मछली जो है इसकी नई प्रजाति को खोजा गया है तमिलनाडु में। ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सर्वाधिक विकेट लेने वाले खिलाड़ी कौन बन गए? साकिब अल हसन बन गए हैं। इन्होंने 136 विकेट लेकर ये रिकॉर्ड बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 200 अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच खेलने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया? तो ये जो रिकॉर्ड है पुर्तगाल के खिलाड़ी क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। इंडोनेशिया ओपन 2023 सुपर 1000 का खिताब पहली बार किस भारतीय जोड़ी ने जीता है? सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जो जो जोड़ी है इन्होंने इंडोनेशिया ओपन 2023 में सुपर 1000 का खिताब जीता है। विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता? लूका ब्रेसेल्स ने, जो कि बेल्जियम से बिलोंग करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने परमाणु ऊर्जा आयोग का नया अध्यक्ष और परमाणु ऊर्जा विभाग का सचिव किससे नियुक्त किया? ए के मोहंती के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के डिंग लिरेन सत्रहवें विश्व पुरुष शतरंज चैंपियन बने हैं? दोस्तों ये चीन देश से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओडीएफ यानी कि खुले में शौच मुक्त प्लस रैंकिंग में देश का पहला शीर्ष जिला कौन सा बना है? केरल का वायनाड बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत की रैंकिंग क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत जो है इसमें एक सौ इकसठवें स्थान पर है। पहले नंबर पर कौन है? तो याद रखिएगा नॉर्वे देश जो है इस रैंकिंग में प्रथम स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने किस भारतीय मूल की महिला को अपनी घरेलू नीति सलाहकार के रूप में नियुक्त किया है? नीरा टंडन के लिए डी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में लॉन्च पुस्तक वॉर एंड वुमन के लेखक कौन है? तो वॉर एंड वुमन पुस्तक जो है इसके लेखक है doctor M A Hasan. Next question, UNICEF India के नेशनल ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो यूनिसेफ इंडिया जो है इसके नेशनल एम्बेसडर ये बने हैं Ayushmann Khurrana. B option right answer हो जाएगा। गुच्ची फैशन ब्रांड ने किसे ग्लोबल एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया है? तो आलिया भट्ट के लिए किया है। डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। देश के पहले ऐसे नगर निकाय का नाम बताइए जिसने ग्रीन बॉन्ड जारी किया। ग्रीन बॉन्ड जो है ये जारी किया है मध्य प्रदेश के इंदौर नगर निगम ने। यहाँ पर बी ऑप्शन जो है ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री मोदी ने बेंगलुरु में ई ट्वेंटी को लॉन्च किया, यह किससे संबंधित है? तो दोस्तों ई ट्वेंटी जो है ये पेट्रोल में 20% एथेनॉल के मिश्रण से संबंधित है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि जो पेट्रोल है अब इसमें 20% एथेनॉल को मिलाकर ईंधन के रूप में उपयोग में लाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया का सबसे बड़ा एयर शो एयरो इंडिया 2023 का आयोजन किस शहर में हुआ, जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया है? एरो इंडिया का जो उद्घाटन है ये बेंगलुरु में किया गया है। भारत की किस मेट्रो को एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड प्रशस्ति पत्र से सम्मानित किया गया? तो महा मेट्रो नागपुर के लिए किया गया है। डी ऑप्शन राइट आंसर है। यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की को किस देश के सर्वोच्च सम्मान Order of the White Eagle से सम्मानित किया गया? Order of the White Eagle ये पोलैंड का सर्वोच्च सम्मान है। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर है। स्कॉट होम वाटर प्राइज 2023 किसे प्रदान किया गया? दोस्तों स्कॉट होम वाटर प्राइज 2023 जो है याद रखिएगा इसे जल का नोबल पुरस्कार कहा जाता है और ये जो पुरस्कार है ये दिया गया है प्रोफेसर एंड्रिया रोनाल्डो के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेरहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2023 के विजेता का नाम बताइए। इसकी विजेता टीम रही है मध्य प्रदेश की। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो इसे 28 फरवरी को मनाया जाता है। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। जो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस है ये रमन प्रभाव की खोज को समर्पित है। 28 फरवरी 1928 को दोस्तों भारतीय भौतिक विज्ञानी चंद्रशेखर वेंकट रमन ने स्पेक्ट्रोस्कोपी जो है उसके क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण खोज की थी जिसे रमन प्रभाव कहा जाता है। आप सभी ने फिजिक्स में इसको पढ़ा होगा रमन प्रभाव के लिए, उसी के लिए ये जो दिवस है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस ये समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में महाराष्ट्र के औरंगाबाद और उस्मानाबाद शहर का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो औरंगाबाद जो है इसका नाम बदलकर संभाजी और जो उस्मानाबाद है इसका नाम बदलकर धाराशिव कर दिया गया है। ये ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और याद रखिएगा महाराष्ट्र का एक और नगर है, अभी हमने इसको पढ़ा था अहमदनगर, इसका नाम बदलकर क्या हुआ? तो इसका नाम परिवर्तित कर कर अहिल्या नगर कर दिया गया है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने राज्य के नए सचिवालय भवन का उद्घाटन किया। नए सचिवालय भवन का नाम किसके नाम पर रखा गया है?
बी आर अंबेडकर के नाम पर। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंध्र प्रदेश की नई राजधानी क्या होगी? तो यहाँ के मुख्यमंत्री जगमोहन रेड्डी जो है, इन्होंने आंध्र प्रदेश की नई राजधानी विक विशाखापट्टनम जो है इसको बनाने की घोषणा कर दी है। चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो इसका नाम बदलकर शहीद भगत सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट रखा गया है। इसी सीरीज में हम बात कर लेंगे, झारखंड सरकार ने राज्य के वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए किस नाम से विधानसभा में बजट को पेश किया? तो हमीन कर बजट नाम से 2023-24 का जो बजट है इसको पेश किया गया था। तेईसवें राष्ट्रमंडल विधि सम्मेलन 2023 का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो ये जो आयोजन है ये गोवा राज्य में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इसका जो आयोजन है यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में किया गया है। इसकी थीम भी आपको याद रखनी है, शेयरिंग फ्यूचर गवर्नमेंट्स इसकी थीम रही है। वियतनाम के नए राष्ट्रपति का नाम बताइए। वो वान थोंग जो है वियतनाम के नए राष्ट्रपति बन गए हैं। हाल ही में आलिया मीर ने वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार 2023 जीता। वह किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश से संबंध रखती हैं? तो इनका संबंध जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश से है। किस स्पेस एजेंसी ने चंद्रमा की मिट्टी से ऑक्सीजन निकालने का सफल प्रयोग किया? तो ये जो बड़ी खोज है नासा के द्वारा की गई। नासा जो है ये अंतरिक्ष एजेंसी कहाँ की है? अमेरिका की। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस महिला को वोडाफोन का ग्लोबल सीईओ नियुक्त किया गया? मार्गरेटा डेला वैले के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय राइफल एसोसिएशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? दोस्तों ये बने हैं कलिकेश नारायण सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस केंद्र शासित प्रदेश में नमो चिकित्सा शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया? तो दमन द्वीप एवं दादरा और नगर हवेली जो है यहाँ पर इसका उद्घाटन किया गया है। सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। पुस्तक कलर्स ऑफ डिवोशन की लेखक कौन है? Anita Bharat Shah. B option right answer है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के कार्यान्वयन में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? Karnataka. A option right answer हो जाएगा। ये जो योजना है कब शुरू की गई थी? तो याद रखिएगा प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को 2016 में शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लुसाने डायमंड लीग 2023 में किस भारतीय खिलाड़ी ने जीती है? दोस्तों ये जो लुसाने डायमंड लीग है इसको अपने देश के खिलाड़ी, भाला फेंक खिलाड़ी हैं नीरज चोपड़ा, इन्होंने जीत लिया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, लगातार दूसरी बार डायमंड लीग 2023 में जेवलिन थ्रोअर का खिताब किसने जीता? आंसर नीरज चोपड़ा ने। Next question, world athletics men's javelin ranking 2023 में नंबर वन खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो दोस्तों ये बन गए हैं Neeraj Chopra. C option right answer हो जाएगा। जो नीरज चोपड़ा है ये भाला फेंक खिलाड़ी हैं और हाल ही में बहुत से रिकॉर्ड, बहुत से जो पदक हैं इन्होंने जीत लिए हैं। वित्त वर्ष 2022-23 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितनी रही है? तो दोस्तों ये रही है सात दशमलव दो प्रतिशत। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जा, आंसर हो जाएगा। यहाँ पर हमने last 8 month के Current Affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट 250 क्वेश्चन को डिस्कस किया है। अगर इसी प्रकार से आप पूरे साल के Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं जनवरी 2023 से अब तक के, तो आप हमारी eBook को बाय कर सकते हैं। साइंस की eBook भी लॉन्च कर दी गई है। इन सभी की जो लिंक है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को जल्दी से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं फिर से आपको याद दिला देती हूँ, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर न्यू स्टूडेंट हैं, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस के जो नोटिफिकेशन है वो टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। इसी प्रकार के मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए, साइंस के, जीके के, Static Gk के वीडियोस के लिए, Current Affairs की वीडियोस के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को ज़रूर विजिट करें। थैंक यू फ्रेंड्स। और अभी मैं आपको बता देती हूँ, स्क्रीन पर तीन मोस्ट यूजफुल वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियो को भी देख लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।